आज हम बनाएंगे घी के Leftover मावे से सिर्फ तीन चीज़ें जो घर में हमेशा अवेलेबल रहती है, उससे Milk केक मतलब दूध की मिठाई। Hello gorgeous people, welcome to my channel, I am Payal Rathwa. घी के मावे से Milk केक बनाने के लिए एक पैन ले लें। पैन आप गहराई वाला लें जिससे मिठाई बनाते वक्त आसानी होगी। पैन में हम डाल देंगे घी का बचा हुआ मावा। मावे को ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर ना करें, आप इसे हल्का कलर डार्क हो जाए तब तक वाला भी यूज़ कर सकते हो, पर ज़्यादा डार्क कलर वाला लेंगे तो उसमें जला हुआ टेस्ट आएगा। ये 1 कप मावा है। आपके यहाँ पर जितना मावा निकलता हो उसका मेज़रमेंट एक कटोरी से रखें तो दूसरी चीज़ें डालने में आसानी रहे। अब मावे के साथ हम डाल देंगे 1 कप दूध। जितना मावा लिया है उतना ही सेम क्वांटिटी में दूध लेना है और आप कोई भी दूध ले सकते हो। मैं यहाँ पर कच्चा दूध ले रही हूँ, आप बॉईल किया हुआ भी दूध ले सकते हो। अब दूध को मावे के साथ अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। इसे हमें कॉन्स्टेंटली चलाते रहना है। मावे और दूध को एकदम अच्छे से मिक्स करना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब ये किनारियों से घी छोड़ने लगेगा। 5 मिनट में ये ऐसा हो जाएगा, किनारियों से घी निकल रहा है। अब इसी टाइम पर हमारा third and last ingredient add कर देंगे, शक्कर। ये 1/2 कप जितनी शक्कर है, आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। जितना मावा खट्टा रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप शक्कर यूज़ करें। आप बूरा भी इस्तेमाल कर सकते हो। शक्कर हम मिक्स कर लेंगे और जैसे ही शक्कर ऐड करेंगे वैसे ही ये ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा। अब इसे हमें ऐसे ही चलाते हुए पकाना है। आप यहाँ पर शक्कर के साथ one by fourth cup milk powder भी डाल सकते हो या तो वन बाई फोर्थ कप सूखा नारियल ग्रेट करके भी डाल सकते हो। पर हम आज सिर्फ 3 चीज़ें जो घर में हमेशा अवेलेबल रहती है उसी से ही बनाएंगे। तो इसे हमें कॉन्स्टेंटली चलाते रहना है। आप गैस की फ्लेम हाई भी रख सकते हो, पर इसे फ्लेम पर रख कर छोड़ ना दें, नहीं तो ये जल जाएगा। यहाँ पर आप 15 से 20 दिन की मलाई का घी निकाल कर यूज़ करें, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा।
और ये मावा घी से ही बनता है तो हमें एक्स्ट्रा घी डालने की भी ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। घी के लेफ़्ट ओवर से ही बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बन जाती है और बहुत जल्द बन के तैयार हो जाती है। तो आपके घर में जो घी का लेफ़्ट ओवर निकलता है, उसे अब से फेंके नहीं और ऐसे मिठाई बनाकर खाए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। धीरे धीरे किनारियों से सारा घी एब्जॉर्ब होने लगेगा और फिर ऐसे टेक्सचर के फॉर्म में आ जाएगा। ये बिल्कुल ही आटे के हलवे जैसा दिख रहा है और धीरे धीरे ये एक बैटर के फॉर्म में आ जाएगा और कढ़ाई की किनारियों को छोड़ने लगेगा। एकदम ऐसे ही जैसे हमें हलवा बनाते हैं वैसे ही टेक्सचर में आ जाएगा। ये देखिए, दानेदार लग रहा है। देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ा हो चुका है पहले से हमारा बैटर। सारा दूध और चीनी एकदम अच्छे से घुल मिलकर और दानेदार मावे जैसा बन चुका है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे सेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी साइज़ की प्लेट ली है, जिसे घी से ग्रेस कर लिया है। आप केक का टिन भी ले सकते हो। मावा इसमें हम डाल देंगे और इसे फैला देंगे इवनली। आप चाहे तो कटोरी से भी इसे सेट कर सकते हो। ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। आप पंखे के नीचे ठंडा कर सकते हो और फिर आधे घंटे के बाद इसे फ्रिज में रख दें। तो ये हमारी Milk केक सेट हो चुकी है। इसे मैंने आधा घंटा पंखे के नीचे रखा था और फिर आधा घंटा फ्रिज में रखा था। टोटल एक घंटा लगा है सेट होने में इसको। और इसके ऊपर से मैंने पिस्ता को पतला कट करके डाला है। आप चाहे तो बादाम के दो टुकड़े काट कर भी डाल सकते हो। अब इसे हम काट लेंगे। बहुत ही इजीली कट हो जाता है। आप जो शेप में काटना चाहो वैसे काट सकते हो। तो बनी है ना हमारी मज़ेदार मिठाई। सिर्फ दूध और चीनी को घी के मावे में डालकर बनाई है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और रेसिपी आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।